देख रहे हैं Pratapgarh Blogs, हमें राम कैलाश यादव। आज की इस वीडियो में आप लोग को बताने वाला हूँ, हमारे साथ जुड़े हुए हैं ये चाचा जी और आप लोग को बताएँगे अगर गाय गर्भवती हैं तो हम किस तरह से पता कर सकते हैं। काफ़ी लोग के मन में सवाल होता है कि गाय गाभिन है कि नहीं है, कन्फ्यूजन होती है। तो इनका कई वर्षों से अनुभव रहा है, जब से मतलब इनकी पैदाइश है तब से गाय भैंस में है। और पहले इनके पास बहुत सी गाय होती थी, दस गाय पंद्रह गाय और बहुत ही आसानी से लोग पता कर लेते थे कि गाभिन है या खाली है। तो आप लोगों को हंड्रेड परसेंट पूरी तरीके से पता लग जाएगा कि गाभिन का हम कैसे पता कर पाएंगे। बाईस दिन हुआ है, cross कराए, ai कराए, बहुत आसानी से पता होता है। तो सारी चीज़ें वीडियो में बताऊंगा, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। चाचा अपना नाम बता दीजिए एक बार।
हमारा नाम रामधार यादव।
गांव ये झलिया विशंभरपुर, जिला प्रतापगढ़, उत्तर प्रदेश के निवासी हैं।
झरिया समय
ये बताइए पहले जो है आप लोगों के पास कितनी गाय भैंस होती थी?
अरे तब की बात नहीं सोचा कहा तो दस दस पंद्रह पंद्रह।
बता दीजिए पहले कि सब लोग दर्शक लोग देख रहे हैं ये भी जान लें कि पहले कितनी गाय भैंस रखा जाता था आपके ज़माना में।
हाँ अब अरे यार बारह बारह चौदह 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 पंद्रह पंद्रह थी गाय भैंस रात रहे बैल राहत रहे।
यानी चौदह से पंद्रह पंद्रह गाय भैंस रखा जाता था।
और छूट के चलती थी कि जब खेती है कि खेती थोड़ा बहुत नहीं और धान काट लें तो आठ महीने गोरू चढ़त रहे।
हम्म। हम्म। यानी कि पहले इतना ज़्यादा खेती नहीं होती थी, इनका कहना है।
हाँ।
आठ महीने तक ऐसे छूटा रहता था, बहुत जगह चराई होता था, लोग चराने के लिए ले जाते थे। तो जैसे कि पहले क्या ऐसी समस्या आती थी, जैसे अभी समस्या आ रहा है कि गाय भैंस को cross कराया जाता है तो भी गाभिन नहीं ठहरती, तो पहले ऐसी समस्या थी या नहीं?
ना ही ऐसे ना ही भाई।
हम्म,
अभी तो मान लो मंडई को देखता है ऑपरेशन बिना लड़का नहीं न हो और का कहा कि जानवरों का बीज थोड़ा हो गया तब राहत रहन साँड़ राहत रहन भैंसिया राहत रहन सब कुछ दवा खाना के जनता ही नहीं रहा।
हम्म, हम्म, हम्म,
अब तो हियाँ रख के पेट पिलान लेके दवा खाना में भागा।
हम्म। अच्छा, पहले ऐसा था कि जैसे एक बार उसे cross करा दिया गया तो गाभिन हो जाती थी?
हाँ गाभिन हो गया तो अपने आप नहीं रहा। अगर बैल से फरी आए गाय तो बैल से फन जाएगा भैंसा से भैंस फरी आए तो भैंसा से तब डॉक्टर बैल के रहा ना बच्चा।
हम्म। अच्छा, पहले डॉक्टर भी नहीं थे कि यहाँ कोई है, यानी cross करने के लिए ऐसा कुछ कोई नहीं थे, चेकअप करने के लिए, चेकअप करने वाले थे कोई?
ना ना क्यों ना बहन भाई क्यों ना। हाँ कुछ ना वो बाईस ना ही कोई नहीं यार।
कोई नहीं थे।
वह इतना पहचान रहा कि बाईस दिन के बाद अगर ना फरी ना जमी तो बोल देंगे अपने आप तो फिर पैसे दिन के बाद फर जाए तो फिर रुक जाए।
हम्म, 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 हम्म। यानी इनका कहना है, थोड़ा गांव की भाषा में बोल रहे हैं, आपको हम खड़ी हिंदी में समझा दूं समझा देंगे। जैसे इनका कहना है जैसे कि cross करा दिया जाता है तो पहले ऐसा होता था कि जैसे अगर नहीं रुकी हैं तो एकाध जो है गाय भैंस ना, सभी का ऐसा होता था कि कभी नहीं, कभी
हाँ हाँ। ना ना कभी ऐसे हो अचानक कौनो को हो जाए और सब पर न हो यार भाई।
यानी अचानक ऐसा हो जाता था कि जैसे एक बार cross करा दिया गया है तो दोबारा हिट में नहीं आती थी, लेकिन अगर आ, आती भी थी तो 22 दिन के अंदर अंदर आ जाती थी।
अरे चार
जैसे एक मोटा डिस्चार्ज होता है cross कराने के बाद, जब ai कराते हैं या हम गाय है तो भैंसे से बुल से cross करा दें या पशु डॉक्टर द्वारा सीमन कराया जाता है, अगर ऐसा कराते हैं तो कितने दिन बाद डिस्चार्ज एक देती हैं, लेझर जिसे बोलते हैं।
ये बस बाईस दिन हद से।
अच्छा।
हाँ बाईस तेईस दिन में बोल देंगे।
और जैसे डिस्चार्ज यानी जो अब आपकी भाषा में यहाँ लेझर बोलते हैं, ये कितने दिन पे cross कराने के बाद करते हैं?
हाँ। ये पंद्रह दिन बीस दिन के बाद वो लेझर गिरेगा थमी ना है ना तो पतला लेझर गिरे।
हम्म, हम्म, पतला गिरे।
हाँ पानी से ना बहे।
हम्म,
अगर जो थमी आए तो लेझर गिराए तो मोटा थोड़ा पीला रहे।
हम्म। यानी इनका कहना जैसे अगर गर्भवती नहीं ठहरी है हमारी गाय, गाय और भैंस दोनों में यही है ना, दोनों की यही पहचान है।
हाँ हाँ चाहे जो बन जाए।
जैसे अगर आपने cross करा दिया है, अगर वो गर्भवती नहीं ठहरी है तो समझ लो कि पानी जैसा डिस्चार्ज देगी। अगर गर्भवती ठहर गई है तो 10 दिन 15 दिन पे मोटा डिस्चार्ज हल्का पीला रहेगा, हल्का पीला रहेगा, तो ऐसे में समझ लो कि गाभिन सौ परसेंट, सौ परसेंट मान सकते हैं।
हम्म। हाँ पीला रहे। है। हाँ हो सक
और जो है गाय में क्या पहचान होती है, जैसे कि ये गाय है गर्भवती की, तो जैसे और भी क्या पहचान होता है गाभिन का, जैसे कि शरीर वगैरह कुछ
शरीर में वो खुदे हरियर दिखाए और का कहने के ओकर थन देखबे तो गलिया के धीरे धीरे उ करे लागे।
हम्म, ज्यादा हुए,
हाँ और चारी छूसी छाती जो है वो छिटकी रही।
दूर दूर
हाँ थोड़ा दूर हो लगी पर हाँ हो लगे पहले।
तिरछा होए लगे। यानी कि इनका कहना है कि जैसे कि गाभिन होगी तो इनका जो थन होता है वो तिरछा होने लगेगा और इनका शरीर हरियर, हरियर मतलब थोड़ा इनके कलर में चटक आ जाएगा, शरीर में चेहरे में चमक आ जाएगी, ये भी पहचान माना जाता है। और जैसे शरीर में कि कोई पहचान और शरीर भी पेट भी बड़ा
अरे पेट जाए अरे अपने आप बाढ़े मान लो बच्चा हुआ कोई कहीं तो दिन के दिन बाढ़े रहिए।
बड़ा होने लगेगा। हम्म। और जैसे कि पेट भी बड़ा होने लगेगा अगर हमारी गाय या भैंस गाभिन होती हैं। और थन जैसे कि कितने दिन में हमारी गाय भैंस जैसे cross करा दिए, कितने दिन बाद जो है थन का ग्रोथ होने शुरू हो,
वो भैया हो चार महीने के बाद अपने हरियर दिखावे लगे। और दिन के दिन फिर हाँ थन बाढ़े लगे।
हम्म, थन बड़ा हो, यानी कि चार महीने अगर हो जाता है cross कराए तो समझ लो कि चार महीने के बाद से उनका थन और पेट ऑटोमेटिक बड़ा होने लगेगा।
हाँ बाढ़े लगे। हाँ।
तो जैसे कि ये तो हो गया मान लो गर्भवती पहचान का। और जैसे बच्चा करने की, जैसे बहुत लोग का समय पूरा हो जाता है तो ये लोग इच्छुक होते हैं कि भाई कितने दिन बच्चा करे, कितने दिन बच्चा करे। बच्चा करने की कोई ऐसी खास पहचान है पीछे से उसके?
अब यह ऊपर वाली कुली जब तूने लगी तो हो कि अब निष्काती है अब चार से दस दिन नहीं। हाँ।
ऊपर वाले पूंछ के बगल कुली तोड़ना, यानी कि जब पूंछ के बगल गड्ढा बन जाए तो उससे कितने दिन बाद बच्चा करती हैं?
बस वो चार से दस दिन नहीं करे आगे नहीं नहीं।
चार से छः दिन, दस दिन के अंदर तब वो बच्चा कर देती हैं।
तो किसान भाइयों, एक और लास्ट जो है उपाय और है आप गर्भवती चेक करने का घर पर, चाहे एक महीना गाभिन हो या दो महीना की या चार महीना की या पाँच महीना की, या आप जिस दिन cross कराए हैं उस दिन भी इसको चेकअप कर सकते हैं। जैसे आपने cross कराया हो या एक महीना की गर्भवती हो, आपको सीधा साधारण से सिंपल से एक और तरीका आजमा लेना है। जैसे आप cross कराए कभी भी इसको आप आजमा सकते हैं। इसको चेक करने में आपको एक महीना का समय देना होगा। तो उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको एक रस्सी ले लेना है। रस्सी सुबह खाली पेट अपने जो भी गाय है, भैंस है, कटड़ी है, बछड़ी है, उसके पेट को माप लेना और उस रस्सी को अपने पास में रख लेना। जैसे ही गाय या भैंस को cross कराने के पंद्रह दिन होता है तो उसी रस्सी से फिर खाली पेट माप लेना। अगर गाभिन के कुछ लक्षण दिखाई देंगे तो हल्का पेट में बड़ा बड़ा देखने को मिलेगा। और जैसे एक महीना होता है तो भी आप उसको माप लीजिए, तो भी आपको पता चल जाएगा। या उस रस्सी को रख लीजिए, दो महीना बाद उसी रस्सी को नाप सकते हैं, तीन महीना बाद माप सकते हैं, चार महीना बाद माप सकते हैं। अगर उस रस्सी आपकी छोटी होती चली जाती है तो समझ लो हंड्रेड परसेंट गाभिन है। अगर रस्सी जितनी बड़ी है उतनी ही रह जाती है, चाहे आप चार महीने मापें या पाँच महीने मापें, तो समझ लो गाभिन नहीं है। और जैसे दो महीना cross कराया हुआ है या ढाई महीना cross कराया हुआ है, उस समय भी आप सुबह खाली पेट ही मापना है और फिर एक महीना बाद फिर खाली पेट मापना है उसी रस्सी से। अगर गाभिन होगी तो वो रस्सी छोटी होती चली जाएगी, यानी गैप होगा और उसका शरीर बड़ा होने लगेगा। इससे भी आप अच्छे तरीके से अनुमान लगा सकते हैं।
तो यही जो है पहचान है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा, मन में सवाल है तो कमेंट करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।